हेलो दोस्तों, इस वीडियो पे मैं आपको बताऊंगा Samsung के दो न्यू 5G variant हैं, जो नए मोबाइल हैं, जो आप बोल सकते हैं कि अभी एक इसी मार्च में लॉन्च होने वाले हैं, जो ए A54 5G mobile है और A34 5G mobile है। इसमें आपको मैं कंपैरिजन करके बताऊंगा। इसमें दोनों में जो है 4K video recording होने वाले हैं। बैटरी जो है दोनों का लगभग बराबर है, फाइव फाइव थाउजेंड एम एच की बैटरी होने वाली है और twenty five watts fast charging है। इसके बाद एंड्रॉयड थर्टीन पर वर्क करते हैं। तो इस पर जो है दोस्तों, इसमें दोस्तों जो है कैमरा जो है 48 जो मेगापिक्सल है, मतलब ये जो A34 में 48 मेगापिक्सल और जो थ्री थ्री कैमरा होने वाले हैं इस पर जो है five G five G phone है। तो ले चलता हूँ फिर इन स्क्रीन पर आपको मैं बताता हूँ, ज़्यादा वीडियो लंबा ना करते हुए मैं आपको उधर बताता हूँ कि क्या क्या इसमें डिफरेंस हैं दोस्तों। तो चलते हैं मोबाइल के स्क्रीन पर। फ्रेंड्स, स्क्रीन पर दिखाए गए देख सकते हैं दोस्तों, कंपेयर करने के लिए देख सकते हैं कि Galaxy A five fifty four five G और Galaxy A34 5G देख सकते हैं। यहाँ पर बॉडी लेंथ जो है one fifty eight point two M M, one sixty eight point three M M है। वाइड जो है सेवेंटी एट सेवेंटी सिक्स है। देख सकते हैं यहाँ पर थिकनेस है एट पॉइंट टू एम एम और इसमें एट पॉइंट टू एम एम जो है ए थर्टी थर्टी फोर पर है। और उसके बाद वेट की बात करें, जहाँ देख सकते हैं कि यहाँ पर लगभग ज़्यादा ज़्यादा ग्राम का फ़र्क नहीं है, एक सौ दो सौ दो ग्राम जो है A54 पर है और वन नाइन्टी नाइन ग्राम जो है A34 पर है। Because of ये क्यों हो रहा है ऐसा कि बैटरी जो है इसमें दोस्तों बहुत ही बड़ा बैटरी है, इसलिए मतलब फाइव थाउजेंड एम एच की बैटरी है तो इसलिए हैवी फ़ोन है। डिस्प्ले की बात करें तो सुपर एमोलेड दोनों में है, 6.6 इंच है और एक है 6.4 इंच, मतलब कि देख सकते हैं। रेजुलेशन का बात करें तो दोस्तों एक इसमें है 108 पिक्सल टू 23, लगभग दोनों में पिक्सल सेम है। डेंसिटी की बात करें तो देख सकते हैं 402 पीपीआई है, 392 पीपीआई, मतलब ये थोड़ा कमज़ोर है, मतलब कि गैलेक्सी A34 इसमें कैमरे की मात्रा, कैमरा कैमरा भी जो है इसमें थोड़ा कम कम है, मतलब 48 मेगापिक्सल है जो फ्रंट कैमरा में जो है देख सकते हैं। यहाँ पर फीचर्स की बात करें तो देख सकते हैं 120 हर्ट्ज़ है। उसके बाद सिस्टम का बात करें तो मॉडल्स देख सकते हैं, चीप मीडियाटेक है, देख सकते हैं एक में मीडियाटेक है, एक में साइनक्स साइनक्स देख सकते हैं यहाँ पर जो चीपेस्ट जो है सीपीयू है जो देख सकते हैं कि उसके बाद फैब जो फाइव जो Galaxy A54 five nanometer है और जो गैलेक्सी A34 में सिक्स नैनोमीटर है। जो चिप की बात करें तो माली जी सिक्सटी एट है, माली G sixty eight M C F four इसमें जो है, मतलब देख सकते हैं कि उसके बाद ऑपरेटिंग सिस्टम जो है एंड्रॉयड थर्टीन पर रन करता है। मेमोरी की बात करें तो देख सकते हैं सिक्स जी बी पर दोनों में एक सौ अट्ठाईस है और एट जी बी पर भी एक सौ अट्ठाईस भी मिलेगा और दो सौ छप्पन जी बी भी, मतलब कि मेमोरी मिलेगा, मतलब कि आठ जी बी रैम पर दो सौ छप्पन है तो सिक्स जी बी पर भी एक सौ अट्ठाईस जी बी मेमोरी भी है दोनों में। आ, मतलब कि आ, थोड़ा डिफरेंस है, मतलब इसमें जो है A54 में जो है two fifty six G B तक मिलेगा। उसके बाद रैम का बात करें तो six G B eight G B है दोनों में, मतलब देख सकते हैं। स्टोरेज का बात करें तो मतलब एक सौ अट्ठाईस से लेके इसमें दो सौ छप्पन दोनों में मिलने वाला है। रैम की बात करें तो देख सकते हैं कि उसके बाद दोनों में मेमोरी डाल सकते हैं, अलग से मेमोरी डाल सकते हैं, माइक्रो एस डी कार्ड आप डाल सकते हैं। कैमरे का बात करें तो देख सकते हैं कि 50 मेगापिक्सल इसमें अपर्चर 1.8 है, तो इसमें 48 मेगापिक्सल अपर्चर 1.8 26 वाइड एंगल है। तो देख सकते हैं कि रेजुलेशन बाकी सब लोग लगभग सेम है। सेंसर, फोकल लेंथ, एपर्चर देख सकते हैं, sensitivity, face detection, flash. Camera two में जो है फ़र्क है। A54 में कैमरा अच्छा, मतलब कि ऊपर पहला कैमरा में भी रियर कैमरा में 50 मेगापिक्सल दिया था, इसमें सेकंड में देख सकते हैं 12 है और इस दूसरे में एट एट मेगापिक्सल है और थर्ड में जो है 5 मेगापिक्सल और थर्ड में दोनों में 5 मेगापिक्सल है। तो फ्रंट कैमरा की बात करें तो देख सकते हैं दोस्तों यहाँ पर 32 मेगापिक्सल जो है A54 5G पर 32 मेगापिक्सल है और एपर्चर 2.2 है। उसके बाद गैलेक्सी A34 5G पर जो है 13 मेगापिक्सल, एपर्चर 2.2 है। रेजोल्यूशन का बात करें तो sensor resolution, focal length, aperture सब ठीक, सब दोनों में बराबर ही है। फेस डिटेक्शन, फ्लैश ये सब। उसके बाद जो है वीडियो, रियर वीडियो में 4K वीडियो दोनों में आप रिकॉर्ड कर सकते हैं। देख सकते हैं कि यहाँ पर 30 FPS पर और 60 FPS पर दोनों में 4K रिकॉर्डिंग, वीडियो रिकॉर्डिंग कर सकते हैं। फ्रंट पर भी आप 4K रिकॉर्डिंग कर सकते हैं। उसके बाद कनेक्टिविटी का बात करें तो नेटवर्क का दोनों में 5G है। ब्लूटूथ देख सकते हैं, ब्लूटूथ मतलब कि वाईफाई दोनों में लगभग कुछ डिफरेंस है, मतलब वाईफाई तो अब नॉर्मली रह गया अभी, वाईफाई और ब्लूटूथ जो है उधर अदर्स में जो है मतलब कि एनएफसी है दोनों में, सार लेवल जो है नहीं बताया गया है। और बैटरी की बात करें तो देख सकते हैं 5000 thousand mAh battery है, क्विक चार्ज है, 25 वाट्स वाई वायरेड के साथ टाइप सी दोनों में चार्ज लगता है एडेप्टर जो है। उसके बाद बात करते हैं सेंसर की, तो देख सकते हैं कि फिंगरप्रिंट, एक्स एक्सेलरोमीटर ये जो है मतलब कि magnetic sensor, proximity sensor, rotation sensor, gyroscope sensor, gravity sensor. Features की बात करें तो देख सकते हैं दोस्तों इस पर सब मतलब कि लगभग सब सेम ही होने वाले हैं, मतलब कि थोड़ा पैसे का प्राइस का डिफरेंस है। प्राइस में आपको स्क्रीन पर शो कर दूंगा तो देख सकते हैं कि वीडियो पर यह कंपेयर करके दिखाया फ्रेंड कितना डिफरेंस है। तो उम्मीद करता हूँ वीडियो अच्छा लगा होगा। वीडियो देखने के लिए बहुत बहुत धन्यवाद फ्रेंड्स, थैंक्स फॉर वॉचिंग।